नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel mlm gyan hi gyan पर एक बार फिर से। दोस्तों आज की इस वीडियो में कुछ बात करने वाला हूं, जैसे कि मार्केट में आप देख रहे हैं क्रिप्टो को लेकर के बहुत सारे मार्केट में प्लान चल रहे हैं और जैसे कि आपने बहुत प्लान में देखा होगा कि वो यूटिलिटी पे बहुत ज़्यादा फोकस करते हैं कि इसका यूज केस बहुत है। और जैसे कि वो कहते हैं कि हमारे एक यहाँ पर जो टोकन है या हमारा जो कॉइन है, यहाँ से आप रिचार्ज कर सकते हैं, कोई भी बिल पेड कर सकते हैं, इस तरीके का बहुत सारा प्रमोशन किया जाता है। दूसरा बात करते हैं, किसी भी आप शॉप पे जाते हैं, कई सारी शॉप के एड्रेस यहाँ पर दे देते हैं और कहते हैं अगर आप वहाँ पे जाते हैं तो आप इस कॉइन से या इस टोकन से कोई भी पेमेंट कर सकते हैं और आगे चल के इसलिए इसका प्राइस बहुत ज़्यादा बढ़ेगा क्योंकि इसकी यूटिलिटी इस टाइप की बहुत है। तो दोस्तों आज के इस वीडियो में कुछ इसी के ऊपर मैं आपके साथ यहाँ पर बातचीत करूंगा और यहाँ पर आपको बताऊंगा क्या ये सही होता है इस किसी भी टोकन या कॉइन के लिए जो आज की डेट में ऐसे लोग बोलते हैं, और एग्जाम्पल के साथ बात करूंगा कि ऐसा क्या होता है, इसका नतीजा क्या होता है, इस सब चीज़ें मैं आपको आज यहाँ पे डिस्कस करूंगा। तो वीडियो पूरा देखते रहिएगा, ध्यान से देखिएगा, बीच से स्किप मत कीजिएगा। और अभी तक आपने अगर चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए और साथ में बेल आइकन प्रेस करके रख लीजिए। तो दोस्तों जैसा कि आप लोग आज देख रहे होंगे मार्केट में बहुत सारे टोकन्स या कॉइन्स के प्लान आए हुए हैं और वो सारे टोकन या कॉइन कहते हैं कि आप हमारे इस टोकन से या कॉइन से आप किसी भी कंपनी का रिचार्ज कर सकते हैं, कहीं का बिल भर सकते हैं, किसी भी टाइप का बिल भर सकते हैं, कहीं होटल में पेमेंट कर सकते हैं, या कुछ शोरूम्स के आपको दुकानों के एड्रेस दे दिए जाते हैं, पेट्रोल पंप के एड्रेस दे दिए जाते हैं और कहते हैं कि आप वहां जाकर के इससे पेमेंट कर सकते हैं और जब ये यूज केस बढ़ाएंगे तो हमारे कॉइन का प्राइस भी बढ़ेगा। तो ऐसा बहुत कुछ यहाँ पे टोकन बोलते हैं और रिसेंटली आपने एक कॉइन देखा है जिसने बहुत ज्यादा इस चीज को बोला और आज उसकी हालत क्या हो रखी है उसका भी नाम मैं लूंगा लास्ट में। तो फिलहाल इसके बारे में चर्चा करते हैं, क्या ये वास्तव में रियल होता है और क्या इसका प्राइस से भी कुछ लेना देना हो सकता है, इसके बारे में बात करेंगे। लेकिन अगर आप इस पेमेंट मेथड के ऊपर जा रहे हैं तो इसको समझने के लिए पहले आपको जो दो लीगल वर्ड है उनको समझना पड़ेगा, जैसे लीगल टेंडर और लीगल ट्रेड, इनको आपको समझना पड़ेगा। लीगल टेंडर जैसे आपको बता दूं, पहले लीगल टेंडर क्या होता है, जो किसी भी देश की जो करेंसी होती है, मतलब जिसे नेशनल करेंसी कहते हैं, जो लोकल करेंसी है वो कहलाती है लीगल टेंडर। ये आपके पेपर करेंसी भी हो सकती है या आपके जो कॉइन है उस करेंसी के वो भी हो सकते हैं। जैसे अपने यहाँ पेपर करेंसी चलता है, 1000, 500, 2000 के नोट चलते हैं, 100 के नोट चलते हैं, या जो भी कॉइन चलते हैं 10 के 5 के, ये सारे क्या है, ये लीगल टेंडर है दोस्तों। और ये जो करेंसी होती है इसको एक गवर्नमेंट के लॉ के द्वारा ही इसको डिक्लेयर किया जाता है, इसको घोषित किया जाता है, बनाया जाता है, जिसका यूज किसी भी तरह के पेमेंट्स में या कोई भी फाइनेंशियल ऑर्गेनाइजेशंस में इनका यूज किया जाता है। तो ये कहलाती है लीगल टेंडर।
तो और हम लोग यहाँ पर जैसे आप देखते हैं गूगल पे स्कैनर करते हैं तो हम वहाँ पे जो पेमेंट करते हैं वो हम अपने उसी देश की करेंसी के रूप में करते हैं। जैसे हम इंडिया में रहते हैं तो इंडिया में हम यहाँ पर रुपए में ही उसका पेमेंट करते हैं, गूगल पे या फोन पे किसी भी ऑनलाइन यूपीआई सर्विस का यूज करके, क्योंकि यूपीआई गवर्नमेंट ने बनाया। तो यहाँ पर गवर्नमेंट ने जो हमारी जो देश की करेंसी है, नेशनल करेंसी जो है, उसी को ही वहां पर यहाँ पे लॉ के तहत यहाँ पे लगाया है कि उसी में पेमेंट होता है। तो ये तो होता है लीगल टेंडर। लेकिन दोस्तों जहां पे आप देख रहे हैं कि कॉइन्स बोलते हैं कि हम यहाँ पे अपना हमारे कॉइन से आप रिचार्ज कर सकते हैं या आप किसी बिल पेड कर सकते हैं किसी का, तो ये सब क्या होता है, ये दोस्तों ये सिर्फ और सिर्फ अपनी ही एक किसी एप्लीकेशन या अपने ही वॉलेट से आपको ऐसी सर्विस देते हैं। और वो सर्विस कैसे मिलेगी वो भी मैं आपको बताता हूँ। तो पहले तो हम जानते हैं कि इस चीज को क्या कहते हैं। ये जो होता है ये कहलाता है लीगल ट्रेड। और जैसा कि आपको पता है इंडिया में क्रिप्टो करेंसी लीगल ट्रेड के तौर पे तो सही है, लेकिन लीगल टेंडर नहीं बना है, क्योंकि यहां पर अभी गवर्नमेंट ने क्रिप्टो करेंसी में लेन देन के लिए यहां पर कोई भी लॉ नहीं दिया है, कोई भी नियम कानून नहीं बनाया है। तो अगर ये कानून बन जाएगा तो गूगल पे, फोन पे जो सर्विसेज आप यूज करते हैं ये ऑटोमेटिक आपकी क्रिप्टो करेंसी में यहाँ पे अपडेट हो जाएंगी और वो पेमेंट शुरू कर देंगे। लेकिन ये अभी नहीं हुआ है, ये सिर्फ और सिर्फ अभी लीगल ट्रेड ही यहाँ पर वैल्यू है वो चल रहा है। और लीगल ट्रेड क्या होता है पहले मैं आपको वो भी समझा देता हूं। लीगल ट्रेड होता है कोई भी किसी भी चीज को हम एक दूसरे के साथ जो एक्सचेंज कर लेते हैं उसको ट्रेड कहते हैं और लीगल वर्ड बोल देते हैं, तो इसको हम लीगल ट्रेड में आ जाता है। जैसे कि आपने पहले सुना होगा बार्टर सिस्टम चलता था, आदमी अपनी चीजों को एक्सचेंज करता था, वही तरीका हो जाता है यहाँ पर ट्रेड में। अगर आपके पास कोई भी मतलब सामान है उसके बदले आपको पैसे चाहिए तो आप सामान देकर के पैसे ले सकते हैं, सामान के बदले सामान ले सकते हैं, या किसी सर्विस के बदले आप सामान या रुपया कुछ भी ले सकते हैं। तो ये सब चीज क्या है, ये आता है आपका लीगल ट्रेड के अंतर्गत। तो जैसे कि हम कॉइन्स की बात करें तो जो कॉइन हम किसी को देते हैं और वहां से पैसे जब लेते हैं तो ये सब ट्रेड में आता है। तो ट्रेड तो लीगल इंडिया में हो रखी है क्योंकि इसके ऊपर गवर्नमेंट ने 30% टैक्स भी लगा के रखा हुआ है, तो लीगल ट्रेड तो यहाँ पर बनती है। अब बात करें वो एप्लीकेशंस के बारे में, तो जो भी टोकन्स कॉइन्स आते हैं अगर आपसे कहते हैं रिचार्ज कर लेते हैं या कोई भी पेमेंट इस दुकान पे कर देते हैं, तो अगर दुकान पे कोई कंपनी का क्यूआर कोड लगता है तो वो उस पर्सन को उस कॉइन में इंटरेस्ट होता है, तो वो आप उसकी मर्जी है कि वहां पर वो आपसे कॉइन ले लेता है और आपका जो खर्चा है वो आपको उसमें मैनेज कर लेता है, मतलब आपसे आईएनआर के बदले आपसे कॉइन ले लेता है, क्योंकि उसको उस कॉइन में इंटरेस्ट होता है। उसको भी ऐसा ही कुछ बताया जाता है कि वो ऐसे ऐसे बढ़ जाएगा, ऐसे यूज केस बढ़ जाएगा तो इसका प्राइस बढ़ जाएगा, तो उसका उसमें इंटरेस्ट बन जाता है, या वो उसमें ज्वाइंट पर्सन होता है तो इसीलिए वो कॉइन इकट्ठा करने के लिए आपसे ऐसा कर लेता है। लेकिन ये कोई गवर्नमेंट की तरफ से नहीं है, तो इसमें प्राइस बढ़ने का इस तरीके का जो भी स्कैम होते हैं ये सब स्कैम में काउंट हो जाता है। इस तरीके से आज की डेट में बहुत सारे कॉइन स्कैम कर रहे हैं, वो आपको रिचार्ज का ऑप्शन देते हैं। और रही बात रिचार्ज की, अगर उसका कॉइन या कोई भी कॉइन है, उस कंपनी का कॉइन हो या जो आपको यहाँ पे प्लान में मिल रहा है, अगर वो कॉइन इतना ही अच्छा है तो उस कॉइन से क्या गूगल पे रिचार्ज क्यों नहीं करता, फोन पे रिचार्ज क्यों नहीं करता, या अदर्स एप्लीकेशन जो रिचार्ज के लिए यूज की जा रही हैं वो उस कॉइन को यूज क्यों नहीं करती? क्योंकि बात वहीं पे आ जाती है, क्योंकि वो लीगल टेंडर नहीं है, इसीलिए उसको वो यूज नहीं करती। वो सिर्फ एक एप्लीकेशन जो पर्सनल बनाई जाती है उस कॉइन के द्वारा, उसमें वो यूज होता है। और वो कहां से चलता है? ऐसी एप्लीकेशन आप 25,000 रुपए में बनवा सकते हैं, आप खुद की बनवा सकते हैं, आप किसी भी चीज को वहां पर ऐड करा के आप खुद की एप्लीकेशन बना सकते हैं उस तरीके से। तो वो एप्लीकेशन बनाई जाती हैं, वो एमडी बेस पे बनाई जाती हैं, एमडी अकाउंट के बेस पे बनाई जाती हैं। वहां पर क्या होता है, जब आप यहाँ पर रिचार्ज करते हैं तो आपका कॉइन जो होता है वो कॉइन उसके पास जाता है एमडी से, एमडी से उसके अकाउंट का पैसे वहां पे पड़े होते हैं, उतनी वैल्यू के पैसे जो भी सर्विसेज यहाँ प्रोवाइड करती है, जिस कंपनी का रिचार्ज कर रहे हैं या जो भी सर्विस दे रहा है, उसके पास वो पेमेंट पहुंचती है एमडी के अकाउंट से कट करके। तो वो इस तरीके से लिंक करके एक एप्लीकेशन बनाई जाती है जो कि 20 से 25 हजार की रेंज में बन जाती है, इसको कोई भी बना सकता है। तो इस तरीके से यहाँ पर कॉइन का यूज केस दिखा करके बहुत सारी कंपनियां फ्रॉड करती हैं। तो दोस्तों आपसे बस यही मैं रिक्वेस्ट करता हूं, इन चीजों को समझिए। और अभी लेटेस्ट मैं आपको यहां पर दिखा देता हूं, सबसे बढ़िया अभी जो लेटेस्ट अगर आप देखें, जिसने यूज केस इस तरीके का बहुत दिखाया और उसके ऊपर बहुत फोकस करके लोगों को बहुत बुद्धू बनाया है, तो वो आपने नाम सुना होगा, मैंने काफी वीडियोस बनाए हुए हैं उसके ऊपर। LPNT ने अपनी एक एप्लीकेशन निकाली थी जहां से वो रिचार्ज करते थे, सब कुछ करते थे, लेकिन आज की डेट में वो पिछले कई दिनों कई महीनों से वो बंद पड़ी है। क्यों बंद पड़ी है? क्योंकि LPNT अपना अकाउंट अब जीरो कर चुका है, वो खाली हो चुका है, एमडी के अकाउंट में पैसे रह नहीं गए हैं, इसीलिए वो एप्लीकेशन अब बंद हो गई है। अब वहां से आप रिचार्ज या कोई भी बिल पेमेंट नहीं कर सकते हैं। तो ये तरीका होता है यहाँ पर लोगों को बुद्धू बनाने का। तो आप लोगों से बस यही रिक्वेस्ट है, आप समझिए लीगल ट्रेड और लीगल टेंडर को जरूर समझिए, तब आप समझ पाएंगे कि ये कंपनी जो यूज केस दिखा रही है क्या ये वास्तव में रियल हो सकता है, क्या वास्तव में इससे प्राइस बढ़ सकता है, ये आप खुद समझ सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं मैं जो आपको समझाना चाहता था आप समझ पाए होंगे। तो वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और लीगल ट्रेड लीगल टेंडर के साथ मैं मिलूंगा अभी एक और नए वीडियो में, जहां पर एक और चीज आपके साथ डिस्कस करूंगा कि वहां पर भी कैसे स्कैम होता है इस चीज का यूज करके, तो उसको भी मैं आपको बताऊंगा। तो चैनल पर बने रहिएगा, मिलता हूं नई जानकारी के साथ नए वीडियो में। तब तक के लिए दोस्तों नमस्कार, जय हिंद।